कुवे का पानी बात बहुत पुरानी है किसी शहर में एक लालची सेट रहता था उसका एक कुवा था एक दिन उसने वह कुवा एक सीधे साधे ब्राम्हन को बेच दिया दूसरे दिन जब ब्राम्हन उस कुवे से पानी बरने के लिए पहुचा तो सेट ने कहा तुम इस कुवें से पानी नहीं भर सकते हैं श्रीमान कल ही तुवह कुवां मैंने आपसे खरीदा था ठीक है तुमने यह कुवां खरीदा है इस कुवें का पानी तु नहीं खरीदा तुम केवल कुवें के मालिक हो मैं कुए के पानी का मालिक हूँ अगर तुम्हें कुए में से पानी लेना हो तो एक बाल्ती पानी के लिए सो रुपई देने होंगे ब्राम्हन मन ही मन पोहत दुखी हुआ वह सीधा राजा के पास पहुँचा और न्याई की भीक मांगने लगा राजा ने सारी बात सुनने के बाद सेट को बुलाया और पूछा अब उस कुए का मालिक कौन है? महराज, उस कुए का मालिक तो ब्रह्मन है, लेकिन उस कुए के पानी का मालिक मैं हूँ राजा सेट की चालाकी समझ गया, उसने पूछा वह कुए तो ब्रह्मन का है ना? और उस कुए का पानी आपका है? जी महराज ब्रह्मन के कुए में आपने अपना पानी क्यों रखा हुआ है? आप अपना पानी वहां से निकाल ले जब तक पानी की एक बून भी उस कुए में रहेगी आपको प्रते दिन किराए के रूप में हजार रुपए ब्रहमन को देने होंगे राजा का फैसला सुनगर सेट एक तम हका बक्का रहेगे वह राजा के चर्णों में बिरकर माफी मांगने लगा मुझे अक्षमा कर दीजिये महराजा आपने मेरी आँख खोल दी इस बार तुर में अक्षमा करता हूँ किन्तु फिर कभी किसी को इस तरह घष्ट पहुँचाया तो मैं काराकरी में डलवा दूँगा अब किसान खुश था क्योंकि उसे न्याय मिल गया था